आज हम देखेंगे एजुकेशन पोर्टल की एक ऐसी टेक्निकल प्रॉब्लम जिसके कारण बहुत सारे कर्मचारी एजुकेशन पोर्टल का अपना पासवर्ड रिसेट नहीं कर पा रहे हैं। जी हाँ, आपने देखा होगा कि यदि एजुकेशन पोर्टल का आपका पासवर्ड मिस हो जाए तब आप एजुकेशन पोर्टल में लॉगिन पेज पर रिकवर पासवर्ड का एक ऑप्शन दिया जाता है। इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी बुलवाते हैं और इस ओटीपी के माध्यम से आप एजुकेशन पोर्टल का अपना पासवर्ड रिसेट कर लेते हैं। लेकिन कुछ कर्मचारियों के साथ में एक समस्या आ रही है कि जब रिकवर पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और अपना यूनिक आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालते हैं, इसके उपरांत रिक्वेस्ट पिन पर क्लिक करने पर इसमें मैसेज आता है कि आपके द्वारा दर्ज उपयोगकर्ता मोबाइल नंबर गलत है, जबकि हमारे द्वारा सही यूनिक आईडी और सही मोबाइल नंबर फिल किया जाता है। तो आखिर इस प्रकार की समस्या का समाधान हम कैसे करें और कर्मचारी अपना पासवर्ड कैसे रिसेट करें, क्योंकि एजुकेशन पोर्टल का जो पासवर्ड है इसी पासवर्ड की सहायता से एम शिक्षा मित्र, शाला गृह प्रवेश ऐप, दीक्षा ऐप, शिक्षा पोर्टल, इन सभी में हम एजुकेशन पोर्टल के अपने इस पासवर्ड की सहायता से ही कार्य करते हैं। लेकिन यदि हमारे पास में एजुकेशन पोर्टल का पासवर्ड होगा ही नहीं तो हम इनमें कार्य नहीं कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं कि यदि हमारा पासवर्ड जो एजुकेशन पोर्टल का पासवर्ड है वो मिस हो गया है और हम रिसेट कर रहे हैं, रिकवर कर रहे हैं और इसमें मैसेज आता है कि आपके द्वारा उपयोगकर्ता दर्ज मोबाइल नंबर गलत है, तब इस समस्या का समाधान हम कैसे कर सकते हैं, आइए देखते हैं स्क्रीन पर।
जैसे यदि हमारा एजुकेशन पोर्टल का पासवर्ड मिस हो गया है तब पासवर्ड क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल या कंप्यूटर में किसी भी ब्राउज़र में एजुकेशन पोर्टल को ओपन करते हैं और यहाँ लॉगिन करें का एक ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम लॉगिन करें पर क्लिक करेंगे तो एजुकेशन पोर्टल का लॉगिन पेज ओपन हो जाता है। अब पासवर्ड क्रिएट करने के लिए अर्थात हमारे मोबाइल में ओटीपी प्राप्त करने के लिए इसमें ऑप्शन दिया गया है रिकवर पासवर्ड का, हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम रिकवर पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाता है, जहां सबसे पहले हमें अपना यूनिक आईडी फिल करना होता है। इसके उपरांत एजुकेशन पोर्टल पर जो भी हमारा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर को हमें इस बॉक्स में फिल करना होता है और कैप्चा फिल करके रिक्वेस्ट पिन इस ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। जैसे हम एक डिटेल इसमें फिल करेंगे और डिटेल फिल करने के उपरांत रिक्वेस्ट पिन जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे इसमें एक मैसेज आता है कि आपके द्वारा दर्ज उपयोगकर्ता मोबाइल नंबर गलत है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैसेज आया है कि आपके द्वारा दर्ज उपयोगकर्ता मोबाइल नंबर गलत है, जबकि हमारे द्वारा सही यूनिक आईडी और सही मोबाइल नंबर इसमें दर्ज किया गया है। तो यदि आपके साथ भी इस प्रकार की समस्या आ रही है तब आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने संकुल में संपर्क करना है, जहाँ आपको एजुकेशन पोर्टल पर अपना जो मोबाइल नंबर है इसे अपडेट कराना है। आइए देखते हैं कि संकुल के द्वारा एजुकेशन पोर्टल पर कर्मचारी का मोबाइल नंबर कैसे अपडेट किया जाएगा। तो इसके लिए किसी भी ब्राउजर में एजुकेशन पोर्टल को ओपन करके डीडीओ के यूजर नेम और पासवर्ड से इसमें लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमें दिखाई देगा। अब मोबाइल नंबर अपडेट करने के इसमें दो ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन पेरोल पर दिया गया है और दूसरा ई सर्विस बुक में, जो कि अभी ओपन है। ई सर्विस बुक अपडेट करने के सभी ऑप्शन अभी इसमें ओपन है। तो जो पेरोल का ऑप्शन है, जैसे इसे हम क्लिक करके देखते हैं, पेरोल पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डीडीओ ऑफिस का एक ऑप्शन है। जैसे हम कर्सर इस पर लेकर जाते हैं तो पहला ही ऑप्शन दिया गया है update email, mobile number and photo of employee. इस ऑप्शन पर क्लिक करके कर्मचारी का जो ईमेल एड्रेस है, मोबाइल नंबर है और फोटो है, वो हम अपडेट कर सकते हैं। लेकिन इस ऑप्शन पर मोबाइल नंबर अपडेट करने के उपरांत भी कर्मचारी की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होती है। तो प्रॉब्लम जो है पासवर्ड रिसेट करने की, अर्थात मोबाइल में ओटीपी प्राप्त करने की, इस समस्या का समाधान कैसे करना है, तो इसके लिए डीडीओ के लॉगिन आईडी पर आपको ई सर्विस बुक का ऑप्शन ओपन करना है। जैसे हम मेन मेनू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ई सर्विस बुक का एक ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके उपरांत यहाँ पर आप देखेंगे अपडेट ई सर्विस बुक का एक ऑप्शन दिया गया है, जिसमें पहला सब ऑप्शन है update verify e service book. इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कर्मचारी की डिटेल पूछी जाएगी कि आप कैसे सर्च करना चाह रहे हैं, यूनिक आईडी से, पदनाम से या संस्था से। तो हम यहाँ पर कर्मचारी का यूनिक आईडी फिल कर देते हैं, उस कर्मचारी का जिसका हमें मोबाइल नंबर अपडेट करना हो। इसके उपरांत कर्मचारी की सूची देखें, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कर्मचारी का नाम, यूनिक आईडी, डेजिग्नेशन और स्कूल का नाम आ चुका है। अब यहाँ से हमें कर्मचारी का जो मोबाइल नंबर है इसे अपडेट करना है, तो हम यूनिक आईडी जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां ऑप्शनों को अपडेट करने के कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। अब इसमें जो पहला ऑप्शन है व्यक्तिगत जानकारी, हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से ही हमें कर्मचारी का जो मोबाइल नंबर है इसे अपडेट करना है। जैसे हम व्यक्तिगत जानकारी पर क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें कर्मचारी का जो मोबाइल नंबर है इसे अपडेट करना होगा। तो हम स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करते हैं और इसमें हम देखेंगे कि कर्मचारी का जो मोबाइल नंबर पहले से लिखा हुआ है वो दिया गया है। तो सबसे पहले आप इसे हटा दें और इसके उपरांत स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करके इसमें अपडेट का ऑप्शन दिया गया है, व्यक्तिगत जानकारी को अपडेट करें, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक वार्निंग मैसेज आएगा, कृपया लाल रंग से हाईलाइट की गई फील्ड में सही जानकारी भरें। अब इसे हमें ओके कर देना है और इसके उपरांत कर्मचारी का जो मोबाइल नंबर है अब यहाँ पर हमें फिर से ऐड कर देना है। तो हम ऐड करते हैं। हमने कर्मचारी का मोबाइल नंबर इसमें फिल कर दिया। अब हम स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करेंगे और जो व्यक्तिगत जानकारी को अपडेट करें, जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैसेज आ जाएगा कि personal detail of the e service book has been saved successfully, अर्थात कर्मचारी का जो मोबाइल नंबर है वो एजुकेशन पोर्टल पर अपडेट हो गया है। अब हम फिर से एजुकेशन पोर्टल ओपन करते हैं और जिस कर्मचारी का हमने अभी मोबाइल नंबर इसमें ऐड किया है उनके मोबाइल नंबर में ओटीपी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। देखते हैं कि ओटीपी आ रहा है या नहीं। तो हम दूसरे ब्राउजर में एजुकेशन पोर्टल को ओपन कर रहे हैं और यहाँ से हम जो यूनिक आईडी है इसे फिल करेंगे और जो मोबाइल नंबर है इसे फिल करके रिक्वेस्ट पिन पर क्लिक करके देखते हैं कि अब ओटीपी आता है या नहीं। हमने डिटेल फिल कर दिया है। आप देख सकते हैं जो यूनिक आईडी हमने पहले दर्ज किया था वही यूनिक आईडी हमने इसमें फिल किया है। अब हम रिक्वेस्ट पिन इस ऑप्शन पर क्लिक करके देखते हैं कि ओटीपी प्राप्त हो रहा है या नहीं, या क्या मैसेज आता है। तो हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो अब यहाँ थोड़ी प्रोसेस होगी और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैसेज आ चुका है कि छह अंकों का पिन आपके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर भेज दिया गया है। अर्थात मोबाइल नंबर जो कर्मचारी का दिया गया था वो अब अपडेट हो गया है और उस मोबाइल नंबर पर अब ओटीपी आ जाएगा। तो यदि पासवर्ड रिसेट करते समय आपके साथ भी इस प्रकार की समस्या आए कि आपके द्वारा दर्ज उपयोगकर्ता मोबाइल नंबर गलत है, तब आपको अपने संकुल से संपर्क करना है, जहां संकुल के यूजर नेम और पासवर्ड से एजुकेशन पोर्टल में आपका मोबाइल नंबर अपडेट कर दिया जाएगा और इसके उपरांत आप छह अंकों का ओटीपी अपडेट किए गए मोबाइल नंबर पर प्राप्त कर पाएंगे और इसके उपरांत आप अपना एजुकेशन पोर्टल का जो पासवर्ड है इसे क्रिएट कर सकते हैं। ये थी एजुकेशन पोर्टल पर पासवर्ड क्रिएट करने संबंधी एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.